आपके साथ हुआ है कावेंदर चौहान वक्त हो चुका है उत्राखंट के खास पुलिटन अपना उत्राखंट का ख़बरों के शुरुआत करेंगे दहरादून से आ रही इस ख़बर के साथ जहां शार्दिय नवरात्र की नवमी के मौके पर गुरुवार कु तुराखंट के मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी ने मुख्यमंत्री आवास पर कन्या पूचन किया है इस दौरान उन्होंने नौ दूर्गा के प्रतीक नौ कन्याओं को भोजन कराया वहीं मुख्यमंत्री पुश्कर सिंग धामी ने इसकी चानकारी टूइट करके दी है तो तस्वीरों में आप देख सकते हैं दहरादून में सीम धामी ने अपने आवास पर कन्याओं को भोजन कराया है नवमी के मौके पर सिंग धामी के आवास पर एक आरकरम का योशन क्या गया था जहां पर उन्होंने विधी विधान से पूझी पूर्जा अर्चना की और इसके साथ ही आई कन्याओं को भोजन कराया हरिद्वार में E.M.K. आटो मोबाइल कंपनी के करमचारियों ने अपनी मांगों को लेकर धरना पर दर्शन कर हरिद्वार सिटी मजिस्ट्रेट काराले में क्या पन सौपा है कंपनी करमचारियों का रोप है कि पिछले दो महीनों से उन्हें वेतन नहीं मिला और कंपनी प्रबंधन की तरफ से उन्हें सिर्फ जूठा आश्वासन ही दिया गया जिससे अब उनके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है इसलिए कंपनी की तरफ से भूगतान नहीं किया जाता तो कर्वचारी भूगहरताल पर जाने के लिए बात होंगे तरफ हमारे दो महीने का वेतन नहीं मिला ये तीसरा महीने में भी आदे दिन निकल चुके है लेकिन अभी तक ना हमारे कोई परसासन साथ दे रहा ना कोई साथ दे रहा हमने कोट केस भी करके देख लिए लेकिसरा हमारे इतना बजट नहीं है कि जो हम तीन-चार महीने तक घर पर बैटके अपना काम चला लेंगे सार हमारे एक-एक पैसे के लिए मोटा जोचके हैं और किसी भी मैनेजमेंट को कॉल कर रहे हैं वो कॉल नहीं उड़ा रहा हमारी आपके सामने ही मैने भी मैनेजमेंट को कॉल सर ये एम के आटम वाल्स कंपनी है पुरानर इस्टेंडेज एरिया एफ पैंटीस ये सर भाई हिरो की बैंडर है लेकिन अब जो मैनेजमेंट है हमारे पहले बाद दो महीने का वेतल रोग रखा है नोले तीसरा महीना ये हमारा चालो हो गया कि तेज तारिक्षा महरताल में बैटे कोई भी नहीं आगा हमारा ये आलचाल पूछ रहा कि तुम्हारा नागो यासवसन दिया जा रहा कि एतनी तारिक्षा कर देंगे एतनी तारिक्षा कर देंगे बस पिछले महीने से 11 साथ तारिक्षा में समय पर समय दिया जा रहा उतरकाशी के जिलादिकारी मयूर दीक्षित ने जल जीवन मिशन की समीक्षा करते हुए कारियों में तीजी लाने के निर्देश जलने कम और जलसनस्थान के अधिशासी अभ्यंताओं को थिये जो काम पूरी तरह से हो चुके हैं उनकी जीओ टैगिंग करते हुए उनलाइन एंट्री करने के साथ ही सत्यापन करने के तो उतरकाशी से तस्वीर आप देख रहा है जहां डियम ने जल जीवन मिशन की समीक्षा की है समीक्षा के साथ ही स्यमों को प्रमाड पत्र देने के दिर्देश दिये गए हैं इसके साथ ही पूरी समीक्षा वैटक में उन्होंने सभी अधिकारियों को जरूरी दिसा निर यह पहचान पत्र लोग कलाकारों को सभी प्रकार की सुविधाएं दिलाने में कारकर सावित हो का देव भूमी उतराखण के प्रसिद्ध शक्ति पीठ महा कलिंका मंदिर पौडी गडवाल अलमोडा के नौर इन्मेत मंदिर के उत्खाटन और मूर्ती स्थातना के औसर पर एक विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए कारकर्म के मुखे अतिती प्रदेश के परेटन धर्मसो और संस्कृती मंतरी सत्पाल महराज ने लोग कलाकारों के लिए कई अन्य महतुपूर खोशनाएं भी की कारिकर्म के दौरान संस्कृती मंत्री सत्पाल माराज ने कहा कि उत्राखंड के लोग कलाकारों को संस्कृती विवाब की तरफ से एक पहचान पत्र जारी किया जाएका इस पहचान पत्र में कलाकार का आधार नमबर आए और अन्य सभी प्रकार के विवरण उपलब्थ होगे ये पहचान पत्र सभी कलाकारों को हर प्रकार की सुविधायन दिलाने में बेहत उप्योग की होगा पॉडी से तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर है जहां लोग कलाकारों के लिए कई खोशनाएं की गई है एक कारिकरम का योजन किया गया था जहां पर भाडी भीड देखी गई नव निर्मित मंदर का उद्गाटन कारिकरम था वाडी से ये खबर आपको दे रहे हैं आज सिद्ध पीठ कालिंगा में यहां आकर के कुमाओं और कड़वाल का संगम हो रहा है और विशाल जन समदाएं यहां पर आया हुआ है और सब यहां पर सांस्कृतिक कारिकरमों का आनंद ले रहे हैं मैं यह बताना चाहूंगा कि गड़वाल और कुमाओं को जोडने वाली जो सबके हैं उनको प्रार्थवित्ता के आधार पर हम करने जा रहे हैं अदाके हमारे कड़वाल और कुमाओं की किनेक्टिविटी जो है वो साकार हो इसके साथ साथ विकास के बहुत से काम जो पानी की पेजल योजना हैं उनकों हम साकार कर रहे हैं कई छोटी बड़ी सलकों को हमने सुक्रती प्रदान की है और इस शेत्र के अंदर इसको पर्येटन के मांचितर पे हम लाए हैं कालिंगा बंदिर को हमने शैव सरकेट के अंदर डाला है इसके साथ हमने कई स्थानों को यहाँ पर विक्सित करने का प्यारेच बनाने का शोचाले बनाने के हमने बहुत से यहाँ पर प्रजेक्ट चालू किये हुए हैं उत्राखंड में जैसे जैसे चुनाओ नजदीक आ रही हैं वहीं हर संगठनों के करमचारियों ने भी हर्ताल करने का मन बना लिया है इसी कड़ी में ननिताल में भी उत्राखट के पेजल आउट्सोर्स करमचारियों ने पांचे सूत्रिय मांग को लेकर हर्ताल शुरू करती भीमतल मुख्याल है और ननिताल समेट करमचारी काम का बहिशकार कर धरना करने बैठ कै मंदलिय सलाहकार सितम बालमिकी ने कहा जब तक करमचारियों की मांग पूरी नहीं होती आंदोलन यूहीं जारी रहेगा तो ननिताल से तस्वीर आपको दिखा रहे है जहां पेजल करमचारियों ने धरना प्रदर्शन किया है इनकी पांच सुत्रे मांगे है जिसको लेकर कहा गया है कि अगर मांगे सरकार द्वारा नहीं मानी जाती तो यह आंदोलन यूहीं जारी रहेगा मापरमंदक महरते द्वारा भी वार्दा के गई है और बीच में अठाजया द्वारा भी हम लोगों द्वार्दा के गई है लेकिन कोई भी ठोस कदम नहीं उठाय गया है गौहाटी में अपने कर्तव्यों का निर्वाहन करते समय शहीद हुए हरिद्वार के जवान सोनित कुमार सैनिक आपार्थे शौव गुरुवार को उनके आवास पर पहुचा जा मुख्य मंत्री पुषकर सिंग धामी ने शहीद के पार्थव शरीर पर पुषप चक्र अर्पित कर शधाच लीती है इस दोरान मुख्य मंत्री ने कहा कि शहीद के परिजनों को राज सरकार द्वारा हर संभव मदद दी चाहेगी कैबिनेट मंत्री स्वामी यतिश्वरानंद, विधायक परदीब बत्रा और सुरेश राठोर ने भी शहीद जवान को शधाच लीती है बता दे हरिद्वार के धनौरी निवासी आर्मी जवान का गोहाटी में इलाज के दौरान 11 अप्टूबर को निधन हो गया था 22 सितंबर को गोहाटी में सेना के जवानों का वाहन पलेट में से उसमें सवार धनौरी का जवान भी खायल हो गया था जिनका इलाज के दौरान निधन हो गया था तो मुक्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने शधाच धांच ली दी है अग लगने के कारोणों का भी तक कोई पता नहीं चल पाया है बता दे आग इतनी भीशन थी कि आख लगने से आसपास के शेत्र में दहसत का माहौल पर क्या वाके पर पहुँची अगनी शमन विभाग की गाड़ियों ने आग पर किसी तरह से काबल पाया तो हरिद्वार का ये पूरा मामला है जहांपर रैपिड कंपनी में भीशन आग लग गई आग की लप्टे जोर-जोर से बिल्डिंग में नजर आने लगी जिसके बाद फायर ब्रिकेट की टीम मौके पर पहुँची और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका चमूली का जिलादेकारी हिवानशु खुराना ने आज करण परया के उपजला पताल का ओचकर इ्रेक्शन किया है इस दौरान उन्होंने कई वार्डों, लेबर रूम और अस्पताल परिसर का इ्रेक्शन किया इसके साथ ही जिलादिकारी ने मरीजों से बाच्चीत भी कि और उनका हाल चाल चाला इस दौरान जिलादिकारी ने बताया कि मरीजों से पता चला है कि अस्पताल में मरीजों का उपचार अच्छे से हो रहा है उन्होंने कहा कि अस्पताल में भीड़बार होने के कारड साफ सफाई की विवस्ता ठीक नहीं है जिसको लेकर अस्पताल प्रबंधन को निर्देशित कर दिया गया है तो शमोली में जिलादिकारी निर्देशित किया है इसके साथ उन्होंने मरीजों से भी बातचीत की इसके साथ ही वहां मौजो चिकित सकों से भी बातचीत की सभी हाल चाल जाने जिसके बाद जिलादिकारी का कहना है कि उन्होंने प्रबंधन को जरूरी दिशा निर्देश भी दिये हैं जो उपजिला चिकित साले कंप्रयाग है उसका विर्याद रूप से नेक्षण किया गया समस्त वार्ड में और हमारे जो टेस्टिंग सेंटर हैं सब करनेक्षण किया गया पेशेंट्स का हालचाल पूछा गया एक इशू जो हमारे संग्यान में है थोड़ा जो रिस्पॉंस था वो अच्छा था कि जो इलाज आवश्यक इलाज हो मिल रहा है और किसी को अगर किसी कमी कि हमें संग्यान में तो हमें तुरंत हमने निर्देश दिये कि उसको दुरस्त किया जाए साथी साथ आज पूरे जिले में एक टिका करन का महावियान भी संचाल है तो उसके करम में भी हमारे द्वारा जो टिका करन केंद्र है उसका और फ्यूचर में हमारा प्लान है कि इस हॉस्पिटल को किसी सीसार एजंसी के या फिर शाषन से हम प्रस्ताब बेजेंगे कि इसका पूरा जीरोंधार किया जाए क्योंकि कहीं कहीं क्योंकि बिल्डिं शौब मिलने से हड़ कम मच गया सूचना पर मौके पर पहुंची पूलिस ने शौब को कबजे मेरे कर पूस्पॉर्टम के लिए भेज दिया है फिलाहल पूलिस मामले की चार्च परताल में जुट गई है मामले में श्री निगर चौकी इंचार्ज दीपक तिवारी का कहन है कि प्रत्रम डश्टिया व्यक्ति की बहुत जादा शराप पीने से पाउं फिसलने से लग रहा है मृतक का नाम सचिन बताया जा रहा है जो हर्याणा का रहने वाला है दीपक तिवारी ने बताया कि मृतक की उमर करीब 40 साल के आसपास है पुलिस मृतक के परिजनों से सं कि एक व्यक्ति का सब्जय लोवर बत्याता श्री लगर में इसकी वर टीन साइट नुमा मगान के बाहर और क्यारी में गीरा पड़ा है तो इस विशना पे हम पुलिस मृतक सा मौचे पर पहुचे तो तेखा कि सचिन नाम के व्यक्ति है तो लेवर क्लास है लेवरी कंड़ इसका बड़ी कियारी में गिरी पड़ी तो इसराप किने का आधी तब आपनी आस्पड़ास की लोग ने बताए कि व्यूं करने से ज्यादा आदेता लेवरी चोईता है विदोट फैमिली रहता था परिवार इसका कोई हागी हो हर्याना का ही बिलोग करने वाला है उमर इसका बड़ी बहुतर गंटे की लिए है सर्थारी स्पतार से जंगरी में अचात नावाजी कारोई पूरी रूप से जानकारी किसी रहागीर ने पुलिस को दी इसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने यूवक को 108 एम्बूलेंस की मदद से अस्पताल पर भरती करा थ पुझताच में घायल यूवक ने पुलिस को अपना नाम राजुद्दीन निवासी फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश बताया है घायल यूवक का कहना है कि वह चूड़ी बिंदे आदी सामान बेचने का काम करता है वैरिशिकेश से ट्रेन से गाज्याबाद जा रहा था उ जांच के बाद ही घाटना की सही ह dysfunction को बता सके रहा है तो रिशिकेश का पूरा मामला है जहांपर टीटी पर धख्का देकर गिराने कारोप लगाया है कि यूवक दोरा ट्रेन से यूवक जो गिरा है वो गंभीर रूप से गायल बताया जा रहा है ट्रेन से यूवक गिरा जिसकी तस्वीरे भी आप देख सकते हैं, जिसके बाद वो गंभीर उसकी स्तिती हो गई, उसने सीधे तौर पर टीटी पर आरूप लगाया है, उसने कहा है कि टीटी ने उनको ट्रेन से धक्का देखकर नीचे करा थिया, जिसके शल्ते वो गंभीर रूप से घायल हो किया है लुड़की के पुहाना गाउं में मौझूद सभी आंगनवाडी केंद्रों पर बड़े घोटाली की आशंका जताई जा रही है इस घोटाले में शेत्र के सुपरवाइजर सहित कई अधिकारियों के मिली भगत भी हो सकती है इसका संदेज जताई जा रहा है क्योंकि पूरे मामले में संबंदित अधिकारी मीडिया के कैमरे के सामने आने से बचते नजर आ रही है बता दे भगवानपुर ब्लॉक के पोहाना गाउं में प्रती महा दिये जाने वाले बच्चों के अहार के पांच पैकेट के कीमत 100 रुपए वसूली जा रही थी जबकि सरकार की ओर से इन पैकेटों पर 6 रुपए का प्रिंट दिया जा रहा है संबंदित मामले में जब छेत्रे सुपरवाइजर से बात की गई तो उन्होंने हर बार मीटिंग में होने का बहाना कर कैमरे के सामने आने से मना कर दिया है तो यह रुड़की का पुरा मामला है जहां पर बड़े घोटाले की एक नजर आ रहा है बड़ा घोटाला होते हुए आंगणवाडी केंद्रों पर यह घोटाला है जिसकी दस तक दिखाई दे रही है और सुनाई भी दे रही है जिसके शलते अधिकारियों की भूमिका पर संदे जता जा रहा है अधिकारी लगातार कोई भी जवाब देने से बच्चते नजर आ रहे हैं ले रही तेखों ले निगे राशन ले रही हम ना लेगे हम लेगा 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 सरकार नो दे रख़ा आप पर तो ही मेरी चाची और मेरी बाविया लेने के लिए रासन तो मेडम के पास ही उन्हों ने बोला कि पचास रूपए लगेंगा आपके तो उन्हों नोन मुझे बताया जागर तो में वापीस में ने पूचा मैडम किस चीज के पैसे पचास रुपया ले दिए हो मैडम ने कहा कि हमें उपर से ओडर मिलेगें पचास रुपय में ये नैपकिन है तो उसको बोलते तो उसको पर आज ता छे रुपय है दस रुपय कि हिसाब से ले दिए हैं और उसमें शे रुपया पर पीश था दोरा कोविड-19 जन जागरुकता रैली को कोविड शपद दिलाकर रवाना किया है ये रैली जनपद मुख्याले के प्रमुक चौराहों बाजारों में नुकर नाटकादी विदाओं के माध्यम से लोगों को जागरुक करेंगे इस दोरान मतदाताओं को जागरुक करने के उदेशे से निर्वाचन का रैले द्वारा स्वीप रैली भी निकाले गे इस दोरान जिलादिकारी में रैली में प्रतिबागियों को सम्भोधित करते हुए कहा कि जनपद अभी कोरोना मुक्त हुआ है लेकिन खत्रा भी टला नहीं है इसलिए जरूरी है कि कोविड-19 के मानकों का नुपालन सुनिश्चित किया चाहे और आम जन को जागरुक किया चाहे बॉलिवूट म्यूजिक डिरेक्टर शांत्रनू मोहित्रा की गंगो उत्री से गंगा सागर तक साइकल यात्रा के दौरान बन रही डॉक्यमेंटरी सॉंग आफ रिवर में बॉलिवूट के प्लेबैक सिंगर मोहित चौहान के साथ उतरकाशी के कलाकार भी नजर आएंगे इतना ही नहीं आपको लोकगीत बाजुबन जोडा पवाडा भी सुनाई देंगे इसके लिए म्यूजिक डिरेक्टर शांत्रनू के साथ समवेधना समू के कलाकारों ने हर्शल में ढोल दमाओं के साथ शूर्टिंग शुरू कर दी है वहें बॉलिवूट के म्यूजिक डि अधर तक साइकल यात्रा शुरू की है इस यात्रा के दौरान वो गंगा और गंगा के किनारे रहने वाली संस्कृति और परंपरा पर सौंग ओफ रिवर की थीम के साथ डिजनी होस्टा के लिए म्यूजिकल डॉक्मेंटरी तयार कर रहे हैं रुड की में विज़धश्मी को लेकर जोरोशोरों से तयाइरिया की जा रही हैं जिसको लेकर रुड के नहरु स्टेडियूम में रावण और कुरुना के पुतले बनाये जा रहे है जिहां इस बार विजय दश्मी पर रावण के साथ साथ कुरूना का पुतला भी फूका जाएगा इसकी तैयारियां पिछले 15 दिनों से चल रही है इसके लिए उत्तरप्रदेश से बुलाए गए कारिकर काम में लगे है बता दें इस बार कुरूना ने लाखों लोगों की जिन्दगिया चीन ले थी जिसको लेकर इस बार कुरूना का भी पुतला देहन करने का निर्णा लिया क्या ताकि इस दशेरे के बाद कुरूना देश और दुनिया से पूरी तरह से निस्ता नापूत हो जाए कल होने वाले दशेरे में रावड का 70 फिट उचा पुतला बनाया गया है जबकि कोरुना का 55 फिट उचा पुतला बनाया जा रहा है तो इस बार रुड़की में रावड के साथ ही कोरुना का पुतला भी देहन किया जाएगा और इसके साथ ही ये बनुकामना की जाएगी कि अब इस देश से और साथ ही साथ उत्तराखन प्रदेश से अब कोरोना पूरी तरह से चला जाए दर्शकों चार धाम में दर्शन करने वाले तीर्थ यात्रियों का आखड़ा एक लाख के पार हो गया है बदरिनाथ, केदारनाथ, गंगो उत्री वा यमने उत्री धाम में प्रते दिन यात्रियों की संख्या के बाधिता हटने के बाद चार धाम की यात्रा रफ्तार पकड़ रही है उत्राकण देवस्तानम प्रबंधन बोर्ड के मताबिक बुद्धवार को चारो धामों में 7,876 यात्रियों ने दर्शन किया कुल मिलाकर अब तक चारो धामों में 1,3,860 यात्री दर्शन कर चुके है केदारनाथ में प्रते दिन दर्शन आर्थियों की संख्या बढ़ने से केदारपुरी बाबा के जैकारों से गूंज रही है साथ ही साइकालीन आर्थी में भी काफी संख्या में शद्धालू शामिल हो रहे है बता दें बीते पांच अक्टूबर को ई-पास के बादिता खत्म की गई थी जिसके बाद से धाम में प्रते दिन शियो भक्तों के संख्या बढ़ रही है बुद्धवार को केदारनाथ में शाम तक चार हजार से अधिक शियो भक्त दर्शन कर चुके थे वहीं शाम के आर्थी में भी पंदरा सो से अधिक शद्धालू शामिल हुए यातरा प्रवारी युद्धवीर सिंग पुष्पवान ने बताया कि बीते 18 स्टंबर से भी तक 48,000 से अधिक किदारनाथ में बाबा के दर्शन यातरी कर चुके है तो फिलाल के लिए उत्राखंट के इस खास पुलिटन में इतना ही कली पार फिर आपसे मुलाकात होगी तब तक के लिए शुक्रिया झाल